दोस्तों, आप अगर अपने आईफोन में वॉलपेपर को डिलीट करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल हम आपको दिखाते हैं, जैसे आप गए सेटिंग्स में यहाँ पे, ठीक है, आप जब क्लिक करते हैं वॉलपेपर पे तो आपको यहाँ पे कई सारे वॉलपेपर्स जो है सेट दिखाता होगा। आपने अगर सेट कर रखे होंगे ऐड न्यू वॉलपेपर पे करके तो आपको दिखा रहा होगा बहुत सारे। आप इनमें से कुछ डिलीट करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। अगर आप यहाँ पे सेटिंग से डिलीट करने की कोशिश इसको करेंगे तो आपको कहीं पर भी कुछ डिलीट करने का जैसा ऑप्शन दिखेगा नहीं। ओके, यहाँ पे हम फॉर एग्जांपल दिखा रहे हैं आपको, कहीं पे दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, केवल सेट कर पा रहे हैं, और नीचे नहीं कहीं पे दिख रहा है, इस पे टैप करने पे भी नहीं दिख रहा है। ओके, तो डिलीट करने के लिए आपको करना क्या है, आपको सिंपली अपने पावर बटन दबानी है और स्क्रीन को लॉक कर देना है। अब यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे टैप करना है। यहाँ पे जैसे ही टैप करेंगे तो यहाँ पे इस टाइप से कलेक्शंस दिखाने लगेगा। अब साइड में आप स्क्रॉल करिए और जिस भी वॉलपेपर को डिलीट करना है सेट को, आप वहां पर आ जाइए, ठीक है। जैसे हमको मान लेते हैं इसको डिलीट करना है, अब सिंपली ऊपर की ओर स्लाइड अप कर दीजिए और यहाँ पे डिलीट बटन पे क्लिक कर दीजिए, डिलीट this wallpaper पे क्लिक कर दीजिए, वो डिलीट हो जाएगा। तो इस टाइप से आप अपने आईफोन में वॉलपेपर को डिलीट कर सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।